नमस्कार साथियों, मैं मनीष विवाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम कक्षा 12 की राजनीति विज्ञान की शुरुआत कर चुके थे और हमने अध्याय एक राष्ट्र निर्माण की चुनौतियां कर लिया था स्वतंत्र भारत की राजनीति वाली किताब में से, परंतु आज हम दूसरी जो किताब है समकालीन विश्व राजनीति की, उसका अध्याय एक करने जा रहे हैं, शीत युद्ध का दौर, कोल्ड वॉर एरा इसे कहा जाता है, और आज उसका लेक्चर नंबर वन है। बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। आइए सबसे पहले तो यही जानेंगे कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है। हम बात करेंगे क्यूबा मिसाइल संकट की, क्यूबा क्या है, ये मिसाइल संकट कैसा है, उस पर चर्चा करेंगे। फिर शीत युद्ध की बात करेंगे, फिर दो ध्रुवीय विश्व का आरंभ है उसकी बात करेंगे, फिर गुटनिरपेक्षता की बात करेंगे, फिर भारत और शीत युद्ध की बात करेंगे, फिर नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की बात करेंगे जिसे न्यू भी कहा जाता है, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर की इस पर बात होती है। फिर आज के लेक्चर में हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन में बहुत कुछ इंट्रोडक्शन में है जो मैं आपको बताऊंगा, जो कि शायद आप लोगों ने Class-12th में ना पढ़ा हो और पहले पढ़ा हो तो मुझे उम्मीद नहीं है कि आपको अभी तक याद होगा, तो इसलिए वो अभी चर्चा कर लेंगे जिससे कि पूरे सेशन तक आपको याद रहे। फिर बात करेंगे क्यूबा मिसाइल संकट की और फिर कुछ एमसीक्यूज आप लोगों के लिए है जिसका जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना होगा। यहाँ पे जो तस्वीर दिखाई गई है वो मिसाइल की दिखाई गई है और ये जो है ये है भैया लेनिन भैया। कौन है? लेनिन भैया। तो इनका नाम याद रखिएगा, आज के लेक्चर में बड़ा ही काम आने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और शुरू करते हैं परिचय से या इंट्रोडक्शन से। इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन बड़ा ही महत्वपूर्ण है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहली बात तो जब चैप्टर का कुछ नाम ही नया सा है, शीत युद्ध का दौर, ये शीत युद्ध क्या है, ये कोल्ड वॉर क्या है, इसको समझना बड़ा ही जरूरी है। देखिए जनरली क्या होता है कि हमने आज तक युद्ध का नाम सुना है और हम बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं। हम क्लास सिक्स सेवन्थ में थे तब से हमने इतिहास में युद्धों के बारे में, लड़ाइयों के बारे में खूब पढ़ा है, खूब सुना है, पर ये शीत युद्ध शब्द आपने पहली बार सुना है। अगर आप बिहार बोर्ड से हो तो आपने क्लास टेंथ में भी history में शीत युद्ध की थोड़ी बहुत चर्चा पढ़ी होगी, परंतु बाकी जो दूसरे बोर्ड्स के हैं जहां पर एनसीईआरटी चलती है वहां पर आप लोगों ने शीत युद्ध के बारे में ज्यादा नहीं पढ़ा होगा, ज्यादा क्या बिल्कुल भी नहीं पढ़ा होगा। परंतु अब यहाँ पर Class-12th में हम थोड़ा सा विस्तार से विस्तृतपूर्वक चर्चा करने वाले हैं। परंतु शीत युद्ध से समझने से पहले हम लोग कुछ बातों को और समझेंगे। सबसे पहले तो अगर जो हमें समझना है वो समझना है कि समकालीन, किताब का नाम दिया गया है कि समकालीन विश्व की राजनीति। ये क्या होता है समकालीन, या जिसे हम कंटेम्प्रेरी इंग्लिश में बोलते हैं, इसका अर्थ क्या है? समकालीन का सीधा सा अर्थ होता है कि जो घटना है साथ साथ होती हो, कंटेम्प्रेरी हो, मतलब एक समय के साथ की कुछ घटना हो, उन्हें हम समकालीन घटना कहते हैं। किताब का नाम है कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड politics या समकालीन विश्व राजनीति। तो कुछ ऐसी घटनाएं जो विश्व में एक साथ घट रही हो, उन घटनाओं की हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं, उनकी हम बात करेंगे। इस किताब में मुख्यतः जो हम लोगों को बात करनी है वो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद की बात करनी है। 1991 के बाद जो घटनाएं हुई हैं दुनिया में, उन घटनाओं का जिक्र करना है। और 1991, 1991 तक की जो घटना है उस एक घटना का जिक्र करना है। वो घटना जो है वो है शीत युद्ध की घटना।
जो कि हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस कर लेंगे, जिसे हम लोग कोल्ड वॉर कहते हैं, वो इस चैप्टर में हम डिस्कस कर लेंगे। बाकी फिर पूरी जो किताब में है वो 91 के बाद की कहानी होगी। सवाल ये आता है कि हम इस किताब को क्यों पढ़े, समकालीन विश्व राजनीति हमारे लिए पढ़ना आवश्यक क्यों है? हमारे लिए आवश्यक इसलिए है क्योंकि हमें नहीं मतलब शीत युद्ध में क्या हुआ, शीत युद्ध अमेरिका सोवियत संघ के बीच में हुआ, हमें नहीं मतलब। इसके बाद की जो कहानियां हैं, चाइना की होगी, नेपाल की होगी, रशिया की होगी, अमेरिका की होगी, कहीं की भी हो, हमें किसी से कोई मतलब नहीं है। परंतु हम एंडिंग में, चैप्टर के एंड में जाते जाते एक इंसिडेंट पढ़ेंगे, एक टॉपिक है वो पढ़ेंगे, और वो टॉपिक होगा भारत से जुड़ा हुआ कि शीत युद्ध का भारत पे क्या प्रभाव हुआ, यूएसएसआर के भारत के साथ कैसे संबंध थे, अमेरिका के भारत के साथ कैसे संबंध थे, चाइना की बढ़ती इकोनॉमी भारत के लिए किस प्रकार से प्रभावित करती है, ऐसे टॉपिक्स हम पढ़ेंगे। इस पूरी किताब को पढ़ने का मुख्य उद्देश्य यह है कि हम इंडिया जो है वो वर्ल्ड के साथ हम हमारे रिलेशंस को देख सकें कि दुनिया के साथ भारत के किस प्रकार से रिश्ते हैं। अगर पूरी दुनिया में शीत युद्ध हुआ है तो उसके भारत पे क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, अगर दुनिया में कोई घटना घट रही है तो उसके भारत पे क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, ये जानना हमारे लिए जरूरी है, जो कि हम इस किताब से जानेंगे। दोनों ही जो किताबें हैं, चाहे वो समकालीन विश्व राजनीति हो या स्वतंत्र भारत में राजनीति हो, दोनों ही बड़ी महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट किताबें हैं। वो आपको भारत के बारे में विस्तार से और विस्तृत में समझाती है और ये दुनिया में हुई घटनाओं का भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा और दुनिया के बड़े-बड़े देशों से भारत के क्या संबंध होंगे, ये इस किताब से आपको जानने को मिलेगा। ये किताब भी अगर आप भविष्य में यूपीएससी के लिए सोचते हैं तो आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में, इंटरनेशनल रिलेशन में एक आधार तय कर करके देगी कि हमारे अमेरिका के साथ अगर संबंध अच्छे हैं तो क्यों हैं, अगर हमारे रशिया के साथ संबंध अच्छे हैं तो क्यों हैं, चाइना के साथ बेकार हैं तो क्यों हैं। हर चीज का जो आधार है वो आपको यहाँ पर इस किताब में आपको देखने को मिलेगा। तो समकालीन विश्व की राजनीति की बात का सीधा सा अर्थ ये आता है कि समकालीन जब साथ में कुछ घटनाएं घट रही हों पूरी दुनिया में, उनके बारे में हमें जिक्र करना आवश्यक है। जैसे कि एक घटना का ही मैं उदाहरण दूं कि 1945 के बाद दुनिया में शीत युद्ध भी चल रहा था और काफी देश आजाद भी हो रहे थे, जो औपनिवेशिक शासन है उससे आजाद भी होते हैं। अभी दोनों घटनाएं समकालीन है, एक समय के साथ चलती हुई घटनाएं, तो ये समकालीन कंटेम्प्रेरी जो है ये होता है। अब दूसरी में आपको एक चीज समझानी है, वो है विचारधारा। विचारधारा विचारधारा या जिसे हम कहते हैं आइडियोलॉजी, ठीक है। अब ये विचारधारा या आइडियोलॉजी की हम यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, कौन सी विचारधारा? ठीक है, जैसे आपने Class-12th में पढ़ा था, जो संविधान वाली किताब थी उसका आखिरी चैप्टर था कि भारतीय संविधान का राजनीतिक दर्शन। दर्शन का मतलब क्या था, हमने यही कहा था कि हमारा किसी भी चीज को देखने का एक नजरिया क्या होता है, ठीक है, वो हमारा दर्शन है, या इसे इंग्लिश में फिलोसॉफी कहते हैं, वो हमारा दर्शन है। सीधी सी बात क्या है कि हमारे देखने का नजरिया, और देखने का नजरिया कहाँ से बनता है, हमारी सोच से बनता है। आज मान लीजिए कि मैं उस व्यक्ति की तरफ बड़े ही प्रेम भाव से देखता हूं, क्यों? क्योंकि मेरे दिमाग में कहीं ना कहीं उसके प्रति प्रेम है। मैं उस व्यक्ति की तरफ बड़े ही घृणा से देखता हूं, बड़ी ही नफरत की नजरों से देखता हूं तो मेरे दिमाग में नफरत है। ये क्या है? ये मेरी विचारधारा है। और नफरत का और प्रेम का कहीं ना कहीं कुछ तो आधार होगा कि भाई मैं उससे प्रेम करता हूं, उससे नफरत करता हूं, तो कुछ तो आधार होगा कि भाई मैं इस कारण इससे नफरत और इससे इस कारण प्रेम करता हूं। तो ये जो आधार है, ये विचारधारा है कि भाई मेरा ये कारण है। और हर व्यक्ति की अपनी विचारधारा होती है, आपकी भी अपनी विचारधारा होगी, हर मुद्दों पर विचारधारा हो सकती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल पार्टी को लेकर के विचारधारा हो सकती है। हो सकता है कोई आम आदमी पार्टी को पसंद करता हो, कोई कांग्रेस को, कोई बीजेपी को, सबकी अपनी अपनी विचारधारा है। हो सकता है किसी के लिए कुछ मुद्दे इंपॉर्टेंट हो, दूसरे के लिए कुछ मुद्दे इंपॉर्टेंट हो। हर व्यक्ति की विचारधारा अलग है, वो देश के विकास को अलग-अलग नजरियों से देखते हैं। तो ये क्या है? ये सबकी विचारधारा है। तो यहां पर हमें कौन सी विचारधारा की बात करनी है? यहां पर हम दो बड़ी विचारधाराओं की बात करने जा रहे हैं। एक जो विचारधारा है जिसे हम लोग कहते हैं पूंजीवाद। क्या कहते हैं? पूंजीवाद, या इंग्लिश में कहा जाता है कैपिटलिज्म। क्या कहा जाएगा? कैपिटलिज्म कहा जाएगा। ये कैपिटलिज्म क्या है, ये पूंजीवाद क्या है? सबसे पहली बात तो एक बात ये देखिएगा, जिन शब्दों में वाद लग जाता है, ये वाद किसको दर्शाता है? ये विचारधारा को दर्शाता है, ये आइडियोलॉजी को दर्शाता है। तो पूंजीवाद या कैपिटलिज्म की हम बात करते हैं तो ये आप Class-12th की इको में पढ़ चुके हैं, जहां पर सारा का सारा कंट्रोल किसके हाथ में हो? प्राइवेट के हाथ में कंट्रोल हो, वो पूंजीवादी व्यवस्था है, वो पूंजीवादी व्यवस्था है। दूसरी तरफ जो व्यवस्था है वो समाजवाद या साम्यवादी व्यवस्था है। समाजवाद ये कहता है कि सब कुछ कंट्रोल सरकार के हाथ में होना चाहिए, प्राइवेट के हाथ में नहीं होना चाहिए। पर सिर्फ इतने से हमारा काम नहीं चलेगा, हम टेंथ के बच्चे नहीं, थोड़ा सा और डीप में जाकर के समझते हैं। देखिए, पहले जो विचारधारा थी वो पूंजीवाद विचारधारा थी, कैपिटलिज्म वाली विचारधारा थी। कैपिटलिज्म में ये कहा गया कि जो उत्पादन के जितने भी साधन होंगे सब पर जो स्वामित्व, जो मालिकाना हक होगा वो प्राइवेट का होगा, सरकार का नहीं होगा। और सरकार कम से कम हस्तक्षेप उनमें करेगी, मतलब थोड़ा टैक्स वैक्स ले लिया और ले लिया, बाकी सब कुछ प्राइवेट अपने हिसाब से चला है, सरकार की तरफ से ज्यादा उम्मीदें आप ना रखें, ऐसा मानना है। अब यहां पर क्या होता है कि एक व्यक्ति का जन्म होता है जिसका नाम है कार्ल मार्क्स। आपने नाम सुना होगा कार्ल मार्क्स का, और नहीं सुना तो आप जाकर के सर्च कर लीजिएगा, गजब के ही व्यक्ति हैं कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स का जन्म होता है और कार्ल मार्क्स एक बात कहते हैं कि ये जो पूंजीवादी व्यवस्था है ना, यही आधार है शोषण का, यही आधार है शोषण करने का। सबसे बड़ा आधार शोषण का अगर है वो पूंजीवादी व्यवस्था है। तो बोले कैसे पूंजीवादी व्यवस्था शोषण का आधार कैसे है? तो बोले देखो, प्राइवेट में पैसा मालिक लगाता है, प्रॉफिट भी जो कमाता है मालिक कमाता है, परंतु उस प्रॉफिट को कमाने में उसकी मदद कौन करता है? बोले मजदूर। क्योंकि भाई आप उत्पादन करोगे, देखो अकेला मालिक तो कुछ कर नहीं सकता है, ठीक है भाई, उसके साथ उसकी पूरी टीम होगी, उसके मजदूर होंगे। तो अब मजदूरों से क्या है, ज्यादा काम करवाया जाता है। मजदूरों को आठ आठ की जगह बारह बारह चौदह चौदह घंटे तक काम करवाया जाता है। क्यों करवाया जाता है? क्योंकि उसको मालिक को जो है प्रॉफिट हो जाए। तो इस मालिक अपने प्रॉफिट के लिए क्या करता है, मजदूरों का शोषण करता है और इतना शोषण कर देता है कि समाज में वर्ग बन जाते हैं। और वर्ग कौन से बनते हैं? दो वर्ग बनते हैं, एक अमीरों का जो पूंजीपति है, जो मालिक है, और दूसरा गरीबों का जो कि मजदूर वर्ग के लोग हैं।
और फिर यहीं से शोषण की शुरुआत होती है। अमीर गरीबों का शोषण करते हैं, पूंजीपति मजदूरों का शोषण करना शुरू कर देते हैं। तो ये कहते हैं, कार्ल मार्क्स कहते हैं कि पूंजीवादी व्यवस्था ही शोषण की जड़ है। अगर शोषण हो रहा है तो पूंजीवादियों के कारण हो रहा है, पूंजीवादी व्यवस्था के कारण हो रहा है। तो कार्ल मार्क्स भैया से पूछा गया कि मार्क्स भैया तो कोई तरीका बताओ जिससे कि ये शोषण खत्म हो जाए। तो बोले शोषण का तरीका खत्म करने का सीधा सा तरीका है, समाजवाद को अपना लिया जाए, सोशलिज्म को अपना लिया जाए। एक ऐसी विचारधारा जो समाज के विकास पर आधारित हो, क्योंकि नाम में ही समाज आ रहा है, सोशलिज्म आ रहा है, सोसाइटी का भला करने वाली विचारधारा ही समाजवाद है। तो बोले सोसाइटी का भला कैसे हो? बोले सरकार करेगी, सरकार में कोई भी हो वो सरकार भला करेगी, सरकार जनता के लिए है, जनता का काम करनी चाहिए। तो सरकार के हाथ में सब कुछ सौंप दिया जाए, सरकार बिल्कुल अपने हिसाब से सबको नियंत्रित करे, कंट्रोल करे, वह समाजवाद कहलाएगा। अब यहां पर समाजवाद की विचारधारा को अगर देखते हैं हम लोग तो इसमें यहां तक का भी है बच्चों, थोड़ा सा समाजवाद कठोर समाजवाद देखा जाता है। समाजवाद में यह कहा जाता है कि अगर आपको एक इंच जमीन का टुकड़ा भी दे तो वो भी सरकार दे, आपका कुछ भी नहीं है, सब कुछ सरकार का है। आपके घर में दस कमरे हैं और आपको चार कमरों की जरूरत है तो छह कमरे सरकार अपने अधीन कर करके उन गरीबों को बांट देगी जिनको आवश्यकता है, सबको सरकार को सौंप दिया जाए। तो कार्ल मार्क्स के समाजवाद वाले विचार है। समाजवाद एक बहुत ही गजब की आइडियोलॉजी लेकर के आता है और काफी समय तक दुनिया में पैर भी फंसाता है, परंतु कुछ डीमेरिट्स होने के कारण समाजवाद उतना नहीं फैल पाता जितना पूंजीवाद फैल जाता है। समाजवाद उतना फैल नहीं पाता, परंतु जब हम लोग पढ़ते हैं कि उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक महामंदी पूरी दुनिया में आई और अमेरिका जैसे देशों के बैंक, वहां की कंपनियां धराशायी हो गई, बर्बाद हो गए अमेरिका जैसे देश, ब्रिटेन जैसे देश, उस समय रूस में जहां पर समाजवादी व्यवस्था थी वहां पर पत्ता भी नहीं हिला, वहां पर अर्थव्यवस्था बिल्कुल आसानी से बहुत प्यारपूर्वक चलती रही। ये क्या है? ये समाजवाद की तारीफ है, ये समाजवाद की एक बड़ी उपलब्धि है कि जब पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था की हालत खराब हो रही थी उस समय रूस ने अपनी अर्थव्यवस्था संभाल रखी थी, और जो अर्थव्यवस्था संभाल रखी थी वो कौन सी व्यवस्था से, वो विचारधारा से, समाजवाद वाली विचारधारा से संभाल रखी थी। तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि सब कुछ सरकार को सौंप दिया जाए। दूसरा कार्ल मार्क्स ने एक और उदाहरण दिया कि सामूहिक सब कुछ करो। जैसे सामूहिक का मतलब क्या है, जैसे मान लो कि आज अपन सौ लोग मिलकर के कोई बिजनेस शुरू कर लेते हैं। अब ये सौ लोगों को मिलकर के बिजनेस शुरू कर लिया तो सौ लोग अपन काम भी अपन ही करेंगे और पैसा भी अपन ही लगाएंगे और बांटेंगे भी अपन। अपन ने सोने मिलकर के मान लो एक एक हजार रुपए जोड़ लिए, तो एक एक हजार जोड़ लिया तो एक लाख रुपए आ गया। अब एक लाख रुपए की मशीन वशीन जो खरीदनी होगी वो खरीद लेंगे, सब कुछ कर लेंगे और फिर अपन सभी मेहनत करेंगे, कोई दूसरे को ऐसे मजदूर के तौर पर नहीं रखेंगे, अपन ही मजदूर है, मजदूर अपन ही है। और फिर जब आप प्रॉफिट आएगा तो प्रॉफिट को भी सब बांट लेंगे, बराबर बांट लेंगे। तो यहां पर क्या है, ये वाला जो कॉन्सेप्ट कहता है वो कॉन्सेप्ट ये कहता है कि मजदूर भी मैं और मालिक भी मैं।
कि मजदूर भी मैं हूं और मालिक भी मैं हूं, ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे लागू होता है कि मजदूरी भी मैं ही करूंगा और मालिक होकर के हम प्रॉफिट है वो भी हम सब बांट लेंगे। तो यहाँ पे जब कोई मालिक ही नहीं होगा तो क्यों किसी का दूसरे का शोषण करेगा। यहाँ पे हम सब मिलकर के काम कर रहे हैं, सब मजदूर भी है और सब मालिक भी है। ये विचारधारा भी कार्ल मार्क्स कहते हैं। यहाँ पर पूंजीवाद और समाजवाद को समझाने की आवश्यकता क्यों हुई वो अब हम चर्चा करेंगे, ठीक है। पर उस चर्चा से पहले थोड़ा सा हमें बात करनी होगी सोवियत समाजवादी गणतंत्रों का संघ की, ठीक है। और फिर हम बात करेंगे विश्व युद्ध की और फिर बात करेंगे हम लोग शीत युद्ध की। सोवियत समाजवादी गणतंत्रों का संघ, या इसे कहा जाता है यूएसएसआर, यूएसएसआर, ठीक है। ये फुल फॉर्म याद रखिएगा, सोवियत समाजवादी गणतंत्रों का संघ। यूएसएसआर क्या है, इसकी कहानी को सुनिए। अब भी आप लोगों ने समाजवाद की पूरी कहानी समझी, आपने पूंजीवाद की पूरी कहानी समझी। अब देखिए कि आपने रूस का नाम सुना है, हमारा बहुत घनिष्ठ मित्र है, ठीक है, भारत का बड़ा ही घनिष्ठ मित्र है। ये बड़ा लंबा चौड़ा जो आपको दिख रहा है क्या है, ये रूस है, ठीक है। और इंग्लिश में से रशिया कहा जाता है और हिंदी में से रूस कहा जाता है। इस रूस में 1917 की कहानी आपको सुनाता हूं। 1917 में राजा का राज चला करता था, मतलब राजतंत्र हुआ करता था, सीधी सी बात है, राजतंत्र हुआ करता था। पर वहां के राजा को राजा ना कहा जा, नहीं कहा जाता था। तो बोले सर क्या कहते थे, महाराज कहते होंगे? नहीं, महाराज भी नहीं कहा जाता था। बोले सर किंग कहते होंगे? किंग तो इंग्लिश में कहते हैं। वहां के राजा को जार कहा जाता था। <laughs> क्या कहा जाता था? जार कहा जाता था। और हम यहाँ पे जार किसको बोलते हैं? जो वो मिक्सर ग्राइंडर नहीं आता उस वाले को जार बोलते हैं, पर ये वो वाला जार नहीं है। यहाँ पे जार किसको कहा जा रहा है? राजा जी को जार कहा जा रहा है, किंग को जार कहा जा रहा है। और वहां का जार उस समय कौन था? निकोलस सेकंड था बच्चों। कौन था? निकोलस सेकंड वहां का जार था। अब 1917 में एक घटना और हो रही थी, वो था प्रथम विश्व युद्ध। और इस प्रथम विश्व युद्ध ने रशिया ने भी भाग ले रखा था, परंतु रशिया की बहुत बुरी हालत हो गई, इतनी बुरी हो गई कि उनके हारने के कगार आ गए, पर वो तो बाद में अमेरिका एंटर हो जाता है। रशिया की बहुत बुरी हालत हो गई, लोगों ने बड़ा ही दबाव बना दिया कि राजा जी छोड़ो गद्दी, आपसे तो कुछ होता ही नहीं है, भगो राजा जी, भगो राजा जी। तो देखिए रशिया में दो क्रांति होती है। एक जो क्रांति होती है, पहली क्रांति 1917 में होगी जो फरवरी मार्च में होगी। अब आप बोलोगे सर एक महीना बताओ ना, फरवरी या मार्च। देखो बेटा वहां पर क्या है ना, 1918 से पहले एक दूसरा कैलेंडर चला करता था, जूलियन कैलेंडर। जूलियन कैलेंडर और अब भी जो चलता है सारी जगह वो ग्रेगोरियन कैलेंडर चलता है, जिसमें 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक के महीने होते हैं। 1918 से पहले 31 दिसंबर 1917 तक वहां पे जूलियन कैलेंडर चला करता था और जूलियन कैलेंडर ग्रेगोरियन कैलेंडर के 13 दिन पीछे हुआ करता था। मतलब जैसे मान लो आज अगर 13 जनवरी है तो वहां पर 1 जनवरी सेलिब्रेट हो रही होगी, ऐसा है। तो यहाँ पे फरवरी और मार्च इसलिए है क्योंकि डेट कुछ ऐसी है, हमें डेट पे एग्जैक्ट नहीं जाना है। यह फरवरी मार्च की क्रांति में क्या हुआ अगर आपसे कभी कोई पूछ लेता है तो इसमें राजा ने गद्दी छोड़ दी थी।
यहां पे राजा ने गद्दी छोड़ दी और मान लिया कि राजतंत्र खत्म हो गया। वहां पे एक नई सरकार का गठन हुआ, सरकार चलने लगी। फिर एंट्री होती है लेनिन भैया की, वही लेनिन भैया जिससे मैं आपको पहले परिचित करा चुका हूं। लेनिन भैया की एंट्री हुई और लेनिन भैया इतने दिन कहां थे? लेनिन भैया को देश निकाला दे दिया था क्योंकि वो काफी विरोध करते थे, तो राजा जी ने भगा दिया। अब राजा ही नहीं रहा तो लेनिन भैया फिर एंटर हो गए। और लेनिन भैया के एंटर होते लेनिन भैया ने ये बात कही सबको, अरे बेवकूफो उठो, ये क्या कर रहे हो? बोले क्या कर रहे हैं मतलब? बोले सरकार बन गई, राजा जी गए, अब मजे मजे। बोले कैसे मजे मजे? बोले अब भी तो सच में सच्ची वाली क्रांति तो हुई नहीं है। बोले सच्ची क्रांति का मतलब? बोले सच्ची क्रांति का मतलब है जहां पर समाजवाद हो, जहां पर साम्यवाद हो, वो सच्ची क्रांति। अब भी तो समाजवाद के लिए उठो, साम्यवाद के लिए उठो। लोगों ने बोला अरे अरे बस ये रोज रोज की माथा फोड़ी नीचे हमें, हमें क्रांति निकलनी बस बहुत कर ली, अब आराम करने दो। लोगों को ऐसा लेनिन की बात समझ में नहीं, पर एक महीना बीता, दो महीने बीते, सबको लगा लेनिन सही बोल रहा है यार, ये तो जो सरकार है वो तो हम पे शोषण कर रही है, वो भी शोषण कर रही है। तो लेनिन भैया की बात सबको समझ में आई और फिर फाइनली अक्टूबर नवंबर में जाकर के एक क्रांति होती है। अक्टूबर 1917 में जाकर के एक क्रांति होगी। इस क्रांति को बोल्शेविक क्रांति भी कहा जाता है और इसी क्रांति को रूसी क्रांति भी कहा जाता है, या रशियन रिवॉल्यूशन भी आप कह सकते हो, रूसी क्रांति ये कहलाएगी। फरवरी मार्च में राजा को हटा दिया गया और यह अक्टूबर नवंबर में जो क्रांति हुई 1917 में, इसके तहत रूस में लेनिन भैया की सरकार हो गई और लेनिन भैया में एक ही पार्टी को मान्यता मिली, वो थी साम्यवादी दल। कौन सा दल? साम्यवादी दल या कम्युनिस्ट जो पार्टी है उसको मान्यता दे दी गई। और फिर धीरे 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 क्या हुआ कि समाजवाद साम्यवाद का प्रचार प्रसार फैलाया गया कि समाजवाद सबसे बेहतर है, समाजवाद की ये व्यवस्था है, सरकार सुविधाएं उपलब्ध कराती है, सरकारी हॉस्पिटल होंगे, सरकारी स्कूलें होंगी, राशन सरकार की तरफ से, सब कुछ सरकार, लोगों को बहुत बढ़िया लगा, अच्छी व्यवस्था, अच्छी व्यवस्था। तो ये आसपास के सभी देशों को मिलाकर करके एक संघ बना लिया गया जिसे कहा गया यूएसएसआर। ठीक है, सबको जोड़ लिया गया, जोड़ लिया गया, जोड़ते जोड़ते दिसंबर 1922 में इस संघ का गठन हो जाता है। ठीक है, तो ये जो 15 देश आपको देखने को मिल रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, ये जो 15 देश हैं, इन 15 देशों से मिलाकर के सोवियत संघ बना। शॉर्ट में हम सोवियत संघ बोलते हैं, इंग्लिश में यूएसएसआर बोलते हैं और फुल फॉर्म इसकी ये है। ठीक है, सोवियत संघ का गठन हो गया दिसंबर 1922 में। दिसंबर 1922 में सोवियत संघ का गठन हो गया। अब सबको सही है, उन्नीस सौ उनचालीस से 45 से तक चलेगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर। क्या चलेगा बच्चों? Second world war. ओके, चलिए तो अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर को समझ लेते हैं। अब आप सभी काफी समय से पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि उन्नीस सौ उनचालीस से 45 तक द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध में दो टीमें थी। अब भी हमारा चर्चा ना टीमों पर है, किसी पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है। एक था मित्र राष्ट्र थे, मित्र राष्ट्र में अमेरिका था और यूएसएसआर था, ब्रिटेन था और फ्रांस था। ठीक है, ये सभी देश इसमें थे। और दूसरी तरफ जो था जर्मनी, इटली और जापान, ये लोग थे। सेकेंड वर्ल्ड वॉर होता है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर होना वो अलग बात है, पर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद क्या हुआ वो देखिएगा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय में यूएसएसआर की कंडीशन बहुत बढ़िया हो चुकी थी। उस समय जो यहाँ का नेता था वो स्टालिन था, ठीक है। स्टालिन ने बहुत मजबूत यूएसएसआर को बना लिया, परंतु वो एक बहुत बड़ा तानाशाह भी माना जाता है, ठीक है। पर उसने बहुत बड़ी स्थिति बना दी जो अमेरिका और ब्रिटेन के जो अध्यक्ष थे, मतलब जो वहाँ के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री थे, उनके साथ बैठा करता था यूएसएसआर के जो स्टालिन है, मतलब दर्जा बढ़ चुका था यूएसएसआर का। 1945 तक युद्ध चलता रहा, पर 1945 में अगस्त में आकर के, अगस्त में आकर करके अमेरिका जापान के दो शहरों पे, हिरोशिमा और नागासाकी पर दो परमाणु बम गिरा देता है। जापान पे बम गिराने पर यूएसएसआर ज्यादा नाराज हो जाता है। अब आप बोलोगे यूएसएसआर ज्यादा नाराज क्यों हुआ सर? यूएसएसआर इसलिए ज्यादा नाराज होता है बच्चों, ये देखो, ये आपको यूएसएसआर देखने को मिल रहा है और इधर पास में ही क्या है, जापान है। तो ये सोच थी कि कल को अगर हम जीत जाते हैं, मित्र राष्ट्र जीत जाते हैं, तो यूएसएसआर की सोच थी कि एशिया पर हम हमारा कंट्रोल जमा लेंगे, हम हमारा प्रभुत्व जमा लेंगे। परंतु यहां पर अमेरिका ने हमसे बिना पूछे जापान पे दो बम गिरा करके क्या करा है, हमें नाराज कर दिया है और हमारा दबदबा एशिया में नहीं चाहता है। इसलिए अमेरिका ने परमाणु बम गिरा करके दिखाया कि अमेरिका ज्यादा पावरफुल है। परंतु अमेरिका का यह कहना है कि नहीं नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, अगर हम ये परमाणु बम नहीं गिराते तो ये जो द्वितीय विश्व युद्ध है वो खत्म नहीं होता। परंतु बम गिरा दिए गए, जापान ने सरेंडर कर दिया, अमेरिका पावरफुल बन गया। परंतु रस, रशिया के मन में, यूएसएसआर के मन में ये रहा कि अमेरिका ने हमारे साथ धोखा किया है, क्योंकि अभी तक जो बात पूछता था वो अब बिना पूछे उसने जापान पे बम गिराए हैं। ये हमें नीचा दिखाने के लिए है या हमें एशिया पे कब्जा ना करने के लिए किया गया है। बस यहीं से शुरुआत, एक छोटी सी बात से शुरुआत हो जाती है शीत युद्ध की। अब शीत युद्ध किस किस के बीच में होगा? अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में, यूएसए और यूएसएसआर के बीच में। यहां पर देखो, अब शीत युद्ध के दो कारण हैं। पहला तो ज्यादा ताकतवर कौन है, ताकतवर कौन है, यूएसए है या यूएसएसआर है? और दूसरा सवाल यह था कि किसकी विचारधारा बढ़िया है, यूएसए कौन सा है, यूएसए पूंजीवादी देश है, और यूएसएसआर कौन सा देश था, समाजवादी देश था। किसकी विचारधारा बढ़िया है, किसकी विचारधारा को पूरी दुनिया में फैलाया जा सकता है। तो इसलिए 1945 से लेकर करके उन्नीस सौ इक्यानवे तक क्या चलेगा बच्चों, शीत युद्ध चलेगा। और इसको शीत युद्ध इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें इतने बड़े भयंकर युद्ध नहीं हुए जितने की संभावना थी, और ये बातचीत में ही समझौते कर करके डराया गया बार बार में, परंतु युद्ध हुआ नहीं, इसलिए हम इसको शीत युद्ध के नाम से या कोल्ड वॉर के नाम से जानते हैं, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में आकर के खत्म हो जाएगा। कैसे खत्म होगा? ये सोवियत संघ है, ये पूरा टूट जाएगा, फिर से पंद्रह राज्य बन जाएंगे, पंद्रह देश बन जाएंगे, जिनमें सबसे बड़ा रशिया या रूस रहेगा। तो यहां से इस शीत युद्ध की शुरुआत होती है यूएसए और यूएसएसआर के बीच में इस पूरे चैप्टर में। और आने वाले चैप्टर में मैं यहां तक कहता हूं कि आप जो तीन चैप्टर हैं शुरुआत के, उनमें यही आपको कहानी पढ़नी है शीत युद्ध वाली, ठीक है। परंतु शीत युद्ध का जो मेन मुद्दा है वो आप यहाँ इस चैप्टर में कवर कर लेंगे। फिर बाद में किस प्रकार से रशिया का जो है ये इनका विघटन होता है, किस प्रकार से अमेरिका अपना प्रभुत्व जमाता है, ये सब कुछ आप आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्यूबा का मिसाइल_संकट, इसको और समझते हैं, बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्यूबा का मिसाइल_संकट। देखिए यहां पर अमेरिका है, ये कौन है? अमेरिका। और यहां पर एक छोटा सा देश है जिसका नाम है क्यूबा, क्यूबा, ठीक है ना। और अगर आप लोगों ने जैसे वेस्ट इंडीज वाली टीम का नाम सुना होगा, कैरेबियन जो सी है, कैरेबियन जो सागर है, वहां पर एक छोटा सा देश है क्यूबा, जो अमेरिका के जस्ट पास में, और रशिया इस साइड है, ठीक है, या जिसे हम यूएसएसआर कहते हैं। अब देखो क्या था, अमेरिका पूंजीवादी, ये समाजवादी, और क्यूबा है ना, क्यूबा इनका बड़ा ही अच्छा दोस्त था, ठीक है, दोस्त बहुत अच्छा था, बढ़िया दोस्ती थी दोनों के बीच में। पास में तो इसके था परंतु दोस्ती इससे थी। तो यूएसएसआर हमेशा क्यूबा की मदद करता था, चाहे पैसे चाहिए हो, धन दौलत चाहिए हो, राजनीतिक सहायता चाहिए हो, किसी भी प्रकार से मदद चाहिए हो, हमेशा क्यूबा फोन उठाता और यूएसएसआर को मिला देता कि यूएसएसआर भैया हमारी मदद करो। अब यहाँ के जो नेता है उनके बारे में भी जान लेते हैं। उस समय, ये उन्नीस सौ इकसठ बासठ की बात है, उस समय यहाँ पे जो प्रधानमंत्री थे, मतलब प्रेसिडेंट थे, वो थे कैनेडी। कौन थे बच्चों? Kennedy, John F Kennedy. Cuba में कौन थे? Fidel Castro. और यहाँ पर थे निकिता क्रुश्चेव। कौन थे? निकिता क्रुश्चेव। अब ऐसा खुश मत हो जाना, <laughs> देखो समाजवाद कितना बेहतर है, महिलाओं को प्रतिनिधित्व दिया। यहाँ पर निकिता क्रुश्चेव महिला नहीं है, पुरुष है, <laughs> ठीक है ना। अभी हम परिचित कराएंगे आपको निकिता भैया से, <laughs> ठीक है, तो निकिता भैया से मिलाएंगे। तो जैसे ही फिडेल कैस्ट्रो को कोई परेशानी आती है, निकिता भैया को फोन मिला देता कि यार निकिता भैया मुझे मदद चाहिए, बोले ठीक है। तो अब जब युद्ध चल रहा है, शीत युद्ध चल रहा है, उन्नीस सौ बासठ तिरसठ की बात है, तो यूएसएसआर ने दिमाग लगाया क्यों ना कि हम हमारी जो मिसाइलें हैं वो यहाँ पर रखवा दें, मतलब क्यूबा को एक सैनिक अड्डा बना लेते हैं, वहां पर हमारी मिसाइलें रहेंगी। तो यहाँ से फायदा क्या होगा, एक तो यहाँ से हम अमेरिका पर मिसाइल छोड़े और एक यहाँ से मिसाइल छोड़े, दोनों में बहुत बड़ा अंतर है, ठीक है ना। एक उदाहरण जैसे मैं देता हूँ कि मैं एक वहां पर व्यक्ति खड़ा और यहाँ से थप्पड़ मारूं तो थोड़ा कम लगेगा, और एक यहाँ पे बुला लूँ और यहाँ पे खींच करके थप्पड़ मारूं तो अच्छा लगेगा। जैसे टीचर, टीचर क्या करता है, बेटा पास आओ, यहाँ पर आओ, और खींच के कान पे लगाता है तो जोर से लगते हैं। तो यूएसएसआर ने भी ये सोचा कि हम यहाँ पे क्यूबा में मिसाइल रखवा देते हैं और फिर कभी भी जरूरत पड़ी तो हम अमेरिका पे कर देंगे। ये अपना जहाज भेज ही रहे थे कि उसी समय जॉन एफ कैनेडी को खबर लग जाती है और जॉन एफ कैनेडी यही बात कहता है कि देखो निकिता क्रुश्चेव भैया, ये वापस ले लो आप, ये वापस ले लो, सही नहीं है, हम भी युद्ध नहीं चाहते हैं और आप भी युद्ध का फालतू में ढिंडोरा मत पीटो कि हमें युद्ध करना है, युद्ध करना है, मत करो, शांति बनाए रखो, क्योंकि अगर तीसरा विश्व युद्ध हो गया तो आपको भी हानि है, हमें भी हानि है, पूरे दुनिया को हानि है। और इसको शीत युद्ध इसलिए भी कहा जाता है, दोनों ही देशों ने बड़ी समझता, समझदारी दिखाई और दोनों देशों ने कभी भी ऐसे युद्ध के लिए तैयार नहीं रहे, ठीक है। उसी समय यूएसएसआर ने फिर से वापस अपने जो जितने भी जहाज थे उन सबको वापस बुला लिया। एक बात यहाँ पर और देखिएगा, क्या होता है कि लड़ाई होने की जो ज्यादा संभावना होती है वो कब होती है, जब एक मजबूत और एक कमजोर हो। परंतु यहाँ पर क्या है, जैसे अमेरिका और यूएसएसआर दोनों ही मजबूत हैं। जैसे मान लो आज दो लोग हैं, एक मैं हूं और एक वो है, आज हम दोनों बराबर हैं तो मुझे भी लगेगा नहीं नहीं भाई उसको मत मार यार, वो मैंने उसको मारा ना, उसके आदमी को मार दिया तो वो मुझे मार देगा। उसके मन में ये डर है और मेरे मन में ये डर है, दोनों के मन में डर है। तो यहाँ पर अमेरिका के मन में भी डर है कि यार अगर यूएसएसआर को थोड़ा बहुत भी छेड़ दिया ना तो भाई साहब बहुत बुरा हालत करे, क्योंकि उस समय 1945 से इक्यानवे तक पूरी दुनिया में दो ही महाशक्ति है, एक अमेरिका और एक सोवियत संघ। बाकी सब फेल हो चुके हैं, ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस फ्रांस सब पिछड़ चुके हैं, ये दो ही महाशक्ति है। यूएसएसआर के मन में भी ये डर है कि यार अगर हमने अमेरिका को छेड़ा और इन्होंने अपने परमाणु बम निकाल लिए तो ये हमें उड़ा देंगे। तो दोनों में डर है और इस डर को क्या कहा जाता है ये भी हम जानेंगे, डेटरेंस इसको कहा जाता है, ये क्या है वो जानेंगे आगे इस चैप्टर में। पर अमेरिका इसलिए युद्ध नहीं छेड़ता क्योंकि उसको यूएसएसआर से डर है और यूएसएसआर इसलिए युद्ध नहीं छेड़ता क्योंकि उनको अमेरिका से डर है। आइए अब आगे आपको नेताओं से मिलाते हैं। ये तीन है भैया नेता। सबसे पहले ये वहां के president John F Kennedy. John F Kennedy भैया हंस रहे हैं, खुश है, देखा अमेरिका का खौफ, डर गए, चलो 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 जाओ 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 जाओ, ले जाओ वापस ये मिसाइल विसाइल यहाँ पर हमारे यहाँ पे लगाओगे मिसाइल, डर डरता जानते नहीं हो कि अमेरिका नाम है हमारा। ये है आपके निकिता भैया, ठीक है, निकिता भैया बिल्कुल ऐसे देख रहे हैं जॉन एफ कैनेडी की तरफ, भाई ये ना डरने की बात नहीं है, ये तो हम शांति चाहते हैं दुनिया में, ठीक है ना, समाजवाद वाले हैं, नहीं तो देख लेना ये अमेरिका को हिला डालते, हिला, ये हंसना बंद कर देते, भुला देते हंसना होता क्या है, ठीक है। और ये है भैया फिडेल कैस्ट्रो क्यूबा का, <laughs> ये दोनों की तरफ देख रहे हैं, <laughs> बोलो भाई मुझे तो बताओ <laughs> कर क्या रहे हो तुम लोग, हाँ मुझे तो बताओ। इसने बोला फोन करके कि हाँ भैया मैं तुम्हारे वहां पे मिसाइलें रखवा रहा हूँ, मैं तो इंतजार करता रहा मिसाइलें आएंगी मिसाइलें आएंगी मिसाइलें आएंगी, मिसाइल आए नहीं, बताओ तो सही भाई यार, हाँ कर क्या रहे हो तुम लोग। तो तीनों का आपको परिचित करा दिया है, John F Kennedy, Nikita Khrushchev और फिडेल कैस्ट्रो। आइए अब जो किताब की थ्योरी है उस पर चर्चा कर लेते हैं। ये जो आपको पूरा बैकग्राउंड बताया गया है, ये पूरा बताया गया है, ये बेसिक है बेटा, आपको सब कुछ अब आपके लिए एक तरह से आधार क्लियर कर दिया है कि अब आप आगे जो कुछ भी आए उसमें आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। अप्रैल 1961 की बात है, सोवियत संघ के नेताओं को यह चिंता सता रही थी कि अमेरिका साम्यवादियों द्वारा शासित क्यूबा पर आक्रमण कर देगा और इस देश के राष्ट्रपति फिदेल कास्त्रो का तख्तापलट हो जाएगा। देखो अप्रैल 1961 की बात है, सोवियत संघ के जो नेता है, अब सोवियत संघ का नेता कौन है, निकिता खुश्चेव है, तो उनको ये चिंता थी कि अमेरिका क्या कर देगा, साम्यवादियों द्वारा शासित क्यूबा पर आक्रमण कर देगा। तो क्यूबा को कौन सपोर्ट कर रहा है, यूएसएसआर सपोर्ट कर रहा है, और फिदेल कैस्ट्रो है वो भी एक समाजवादी, एक साम्यवादी ही व्यक्ति है। तो अगर इसने अमेरिका ने क्यूबा पर आक्रमण कर दिया और फिदेल कैस्ट्रो को हटा कर करके एक ऐसे व्यक्ति को वहां पर बिठा दिया जो कि पूंजीवादी होगा, तो वो हमारी बात नहीं मानेगा। तो इसलिए क्या है कि क्यूबा को संरक्षण देना जरूरी है। क्यूबा को इस प्रकार से भी संरक्षण दे देंगे। और दूसरी बात क्या होगा कि क्यूबा पे वहां पे हम हमारी मिसाइलें रख देंगे तो कभी भी हम अमेरिका पे भी आसानी से अटैक कर सकते हैं। मतलब एक काम के साथ हमारे दो काम हो जाएंगे, ठीक है, एक पंथ दो काज हमारे हो जाएंगे। एक तो यहाँ पे क्यूबा पर अटैक नहीं कर पाएगा अमेरिका, और कभी हमें अटैक करना पड़ा तो हम जल्दी से यहाँ से अटैक कर देंगे। तो अप्रैल 1961 में तो सोवियत संघ के नेताओं को सिर्फ चिंता सताई है। क्यूबा अमेरिका के तट से लगा हुआ एक छोटा सा द्वीपीय देश है। तो ये वाला जो देश आपको दिख रहा है रेड रेड, ये कौन सा है? आ, क्यूबा है बेटा, ठीक है। कौन सा देश है? क्यूबा है। ये जो ब्लैक ब्लैक में मैंने सर्किल करा है वो क्यूबा है। क्यूबा का जुड़ाव सोवियत संघ से था। ये एक द्वीपीय देश था। द्वीपीय देश मतलब जो चारों तरफ पानी से घिरा हुआ हो, और इसका जुड़ाव किसके साथ है? सोवियत संघ के साथ है, ठीक है। पड़ोसी इसके हैं और जो साथ है वो दे रहे हैं, वो किसका दे रहे हैं? सोवियत संघ का दे रहे हैं। सोवियत संघ उसे कूटनयिक और वित्तीय सहायता देता था। मतलब सोवियत संघ डिप्लोमेटिक और वित्तीय सहायता उसकी करता था। डिप्लोमेटिक का मतलब एक तरीके से ये होता है कि किसके साथ कैसे संबंध आपके होने चाहिए, राजनीतिक तौर पे किसी भी प्रकार पे कोई भी मदद अगर क्यूबा को चाहिए तो वो मदद कौन करेगा? सोवियत संघ करेगा। आर्थिक रूप से भी कोई मदद चाहिए तो वो कौन करेगा? सोवियत संघ करेगा। अब आपके दिमाग में ये बात आ रही हो कि सोवियत संघ क्यों कर रहा है क्यूबा की इतनी मदद? हम्म, क्यूबा कौन सा उसका जमाई है, हाँ? या फिडेल कैस्ट्रो कौन सा निकिता क्रुश्चेव की बेटी के साथ शादी कर रखी है? पहले के समय में तो होता था राजा महाराजा की बेटियों की शादियां हो जाती थी। तो ये क्या चक्कर है सर? देखो बेटा, मेन बात यहाँ पे था विचारधारा को फैलाना। ये जो मेन लड़ाई थी, लड़ाई विचारधारा की थी। यहाँ पर अमेरिका भी कोशिश कर रहा है पूरी दुनिया में कि उस देश में हमारी विचारधारा अपना ले, उस देश हमारी विचारधारा अपना ले, ये देश हमारी विचारधारा अपना ले। ये काम सोवियत संघ भी कर रहा है कि ये देश हमारी विचारधारा अपना ले, ये देश भी हमारी विचारधारा अपना ले। तो अब इस सोवियत संघ को सपोर्ट कर रहा है क्यूबा, उसकी विचारधारा अपना रखा है। तो अब क्यूबा को सपोर्ट करना तो इनका काम है ना भाई, सोवियत संघ वालों का काम है, क्योंकि सोवियत संघ एक बड़ा रूप है, बड़ा देश है। उसने तो बोला भाई समाजवादी अपनाओ, तो बोला हाँ अपना ली, लाओ तो मदद करो अब हमारी। नहीं अच्छा समाजवाद से हमें कोई फायदा नहीं हो रहा भाई, मदद भी नहीं कर रहा सोवियत संघ, चलो आज से अमेरिका की साइड, अमेरिका तो कर देगा, अमेरिका तो खुद पूंजीवादी, खूब पैसा उनके पास। तो, तो अब यहाँ पे मेन मुद्दा ही ये था कि हर देश में क्या अपनी अपनी विचारधारा फैलाना, पूंजीवाद फैलाओ या समाजवादी या साम्यवादी फैलाओ, ठीक है ना। जब 1947 में भारत आजाद होगा उस समय भारत के सामने भी चुनौती रहेगी कि भारत अमेरिका की तरफ जाए या सोवियत संघ की तरफ जाए, भारत पूंजीवाद अपनाए या समाजवादी साम्यवाद अपनाए, वो भी हम इस चैप्टर में जानेंगे। सोवियत संघ के नेता निकिता क्रुश्चेव ने, ये रहे निकिता क्रुश्चेव भैया, ने क्यूबा को रूस के सैनिक अड्डे के रूप में बदलने का फैसला किया। तो सोवियत संघ के नेताओं को चिंता सता रही थी कि हमारे क्यूबो को, क्यूबा को उड़ा देंगे, फिडेल कैस्ट्रो को हटा देंगे, तो फिर क्या करेंगे हम लोग, ठीक है ना। तो कैस्ट्रोल ऑयल है, कैस्ट्रो तो हमारा, ठीक है, उसके बिना कैसे हमारा शासन चल पाएगा क्यूबा में। तो अब इनको चिंता सताई तो इन्होंने सोचा कि क्या करा जाए कि अगर हम क्यूबा में सैनिक अड्डा बना दे तो मतलब वहां पर अपनी मिसाइल विसाइल देने तो सेना तैनात करके बिल्कुल मस्त डर जाएगा अमेरिका। उन्नीस सौ बासठ क्रुश्चेव ने क्यूबा में परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी।
इन हथियारों की तैनाती से पहली बार अमेरिका नजदीकी निशाने की सीमा पर आ गया। तो उन्नीस सौ बासठ में जब परमाणु मिसाइलें वहां पर भेजी गई तो वहां पर निशाने की सीमा में आ गया, मतलब बिल्कुल पास में, यहाँ पे क्यूबा, यहाँ पे अमेरिका, तो वो पास में हो गया। सोवियत संघ अब अमेरिका के मुख्य भूभाग के लगभग दोगुने ठिकानों या शहरों पर हमला बोल सकता था। तो सोवियत संघ अमेरिका के जो मुख्य भूभाग है उसके दोगुने ठिकानों या शहरों पर, मतलब ज्यादा लेवल तक वो अटैक कर सकता है। देखिए ये नक्शा क्यूबा में तैनात की जा रही परमाणु मिसाइल की पहुंच का दायरा दिखाता है। नक्शे के नीचे ध्यान से देखिए, देखो यहाँ पर क्यूबा है, अब यहां से अगर कोई मिसाइल छोड़ी जाए तो देखो मैक्सिको भी जाएगा, ये दक्षिणी अमेरिका का भाग है, या यहां तक देखो कनाडा तक का एरिया कवर कर लेगा, ये इतना है मतलब। ये नक्शा संयुक्त राज्य अमेरिका की खुफिया एजेंसी सीआईए द्वारा क्यूबा मिसाइल संकट पर गोपनीय बैठक में प्रयोग किया गया था। ठीक है, अमेरिका को भनक तीन हफ्ते बाद लगी, अमेरिका को तीन हफ्ते बाद भनक लग गई जय जॉन एफ कैनेडी को। अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी और उनके सलाहकार ऐसा कुछ भी करने से हिचकिचा रहे थे जिससे दोनों देशों के बीच परमाणु युद्ध शुरू हो जाए, क्योंकि दोनों को ही डर था कि युद्ध नहीं होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि भाई दो ही विश्व युद्ध से पूरी दुनिया जूझ ही चुकी है, तीसरा ना हो तो ही वो बेहतर है, और दोनों को नुकसान होगा, चाहे अमेरिका हो चाहे सोवियत संघ, और इस नुकसान का सभी देशों को ही नुकसान भुगतना पड़ेगा। खुर्शेव क्यूबा से मिसाइलों और परमाणु हथियारों को हटा लेते हैं। तो यही बात मैंने आपको कही कि भाई परमाणु हथियार और वो हटा लेंगे जिससे कि शांति स्थापित रहेगी। ऐसी स्थिति में ये लगा कि युद्ध होकर रहेगा। तो अब मतलब आप शीत युद्ध में क्यूबा मिसाइल संकट मतलब सबसे बड़ा संकट है, मतलब इसके पहले और इसके बाद आपको कोई बहुत बड़ा संकट देखने को नहीं मिलेगा। सबसे हाईएस्ट लेवल था जब लगा था भाई अब तो गए, अब तो फिर से दुनिया तीसरे विश्व युद्ध की तरफ बढ़ गई, अब तो लड़ेंगे भाई कसम से पक्का ही लड़ेंगे। जैसा ऐसा नहीं होता भाई दो लोग लड़ रहे हो, बहुत बहुत भयंकर डिशुम डिशुम की तैयारी हो गई है, बिल्कुल एक दूसरे को बहुत कुछ सुना दिया गया, अब तो गुस्सा आ गया, अब तो देख रहे हैं दर्शक की अब तो लड़ाई होगी होगी होगी, पर बाद में जाकर के गले मिल लिए। शिट, दर्शकों ने बोला है तेरी तो यार मजा नहीं आया लड़ते, ठीक है ना। <laughs> तो यहाँ पे पूरी दुनिया इंतजार कर रही थी अब अमेरिका अमेरिका लड़ेगा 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 लड़ेगा, पर लड़ाई नहीं अमेरिका तो। शिट मैन, ये तो दूसरे देश सोच रहे होंगे ये तो मजा ही नहीं आया, नहीं तो अभी अमेरिका को लूट लेते हम लोग, बोल देते देख हम तेरे साथ है पैसा दे, मैं सोवियत संघ को भी लूट लेते, चल तू हम भी तेरे साथ है पैसा दे, तो शिट मैन क्या हो गया। <laughs> मजाक की बात है, अच्छी बात हुई युद्ध टल गया। इसी को क्यूबा मिसाइल संकट के रूप में जाना गया। क्यूबा मिसाइल संकट शीत युद्ध का चरम बिंदु, मतलब जो टॉप लेवल था, एपेक्स लेवल था, वो क्यूबा मिसाइल संकट रहा है। दोनों पक्षों ने युद्ध टालने का फैसला किया और दुनिया ने चैन की सांस ली। दुनिया को फिर लगा हाँ भगवान बचा लिया, इस बार भी बचा लिया, नहीं तो तीसरा विश्व युद्ध इस बार भी छिड़ जाता और फिर दोनों देशों के नेता हमारे पास भाग भाग करके आते यार तुम हमारे साथ दो, तुम हमारे साथ दो, तुम हमारे साथ दो, ठीक है ना, तो बच, बच गए इस बार तो। सोवियत संघ के जहाजों ने या तो अपनी गति धीमी कर ली या वापसी का रुख कर लिया, तो वो वापस ही आ गए। गति धीमी में तो जॉन एफ कैनेडी फिर गुस्सा हो जाता, वो वापस ही घुमा के ले आएंगे। शीत युद्ध सोवियत संघ और अमेरिका तथा इनके साथी देशों के बीच प्रतिद्वंदिता, तनाव, संघर्ष की एक श्रृंखला के रूप में जारी रहा। विभिन्न इलाकों में युद्ध हुए, दोनों महाशक्तियों और उनके साथी देश इन युद्धों में संलग्न रहे। वे क्षेत्र विशेष के अपने साथी देश के मददगार बने, लेकिन दुनिया तीसरे विश्व युद्ध से बच गई। देखो शीत युद्ध क्या है? सोवियत संघ और अमेरिका तथा इसके साथी देशों, सोवियत संघ को जो सपोर्ट कर रहे हैं उसके देश, जैसे एग्जांपल क्यूबा, अमेरिका को जो सपोर्ट कर रहे हैं वो उसके साथी देश, इनके बीच में प्रतिद्वंदिता चलती रही, तनाव चलता रहा, संघर्ष चलता रहा, स्ट्रगल, ठीक है, कभी भी अब लड़ाई हो जाएगी, ठीक है। और इसमें एक बात और देखिएगा, जैसे मान लीजिए ये एक्स देश है, ये यूएसएसआर को सपोर्ट कर रहा है, और अगर ये यूएसए है और इसको वाई देश सपोर्ट कर रहा है, गलती से भी अगर वाई पर भी अटैक हो गया ना तो यूएसए यूएसएसआर के सारे देशों को उड़ा देगा। अगर एक्स पे गलती से भी अटैक हो गया तो यूएसएसआर को गुस्सा आ जाएगा, वो यूएसए के देशों को उठा लेगा। मतलब ये सब मिलजुल करके काम कर रहे हैं, ठीक है। तो अब यह भी हम आगे पढ़ेंगे, जैसे नाटो की बात करेंगे, इसमें नाटो बनेगा यहाँ पर, और यहाँ पे वार्सो पैक्ट बनेगा, वार्सो संधि होगी, उसकी बात करेंगे, ठीक है। ये सब कुछ हम पढ़ेंगे। विभिन्न इलाकों में अलग अलग जगह युद्ध हुआ, महाशक्तियों और उसके जो देश है, महाशक्तियां कौन कौन है? एक महाशक्ति यूएसएसआर है और एक यूएसए, दोनों के बीच में युद्ध, छोटी छोटी बातें चलती रही, ठीक है, उनके देशों के बीच में चलती रही, परंतु तीसरे विश्व युद्ध से दुनिया बच गई। अब ये क्वेश्चन आपके लिए, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ? ऑप्शन ए 1914 से 1921 तक, बी है 1919 से 1925 तक, सी है 1914 से 1918 तक और डी है 1800 से 1810 तक। आपको आंसर ऐसा देना है भाई, क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन ए बी, ठीक है, ए है, बी है, सी है, डी है, जो भी। सेकंड, दूसरा विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ? 1941 से 1945 तक, 1940 से 1944 तक, 1944 से 1951 तक, इनमें से कोई नहीं। क्यूबा का मिसाइल संकट किसके लिए था? इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका या सोवियत संघ। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात दो महाशक्तियों के रूप में कौन कौन से देश उभर कर आए? यूरोप और अमेरिका, अमेरिका और सोवियत रूस, सोवियत रूस और यूरोप, अमेरिका और जर्मनी। चलिए, तो आज इसी के साथ जो अपना लेक्चर है वो कंप्लीट होता है और 2023-24 के कक्षा 12 की इस किताब की भी हमने शुरुआत कर दी है। तो विद्यार्थियों बता दीजिएगा कि आज का लेक्चर आपको कैसा लगा और कोई आपके सजेशन हो तो वो भी बता दीजिएगा। हमने हमारी तरफ से चॉइस के बोर्ड के बच्चों के लिए बिगुल बजा दिया है, मेहनत जारी कर दी है। अब आपको भी अपनी मेहनत की शुरुआत कर देनी है, अभी से ही कर देनी है, जिससे कि चॉइस तक पहुँचते पहुँचते आपको जोर ना आए। मजे के साथ पढ़ते हुए चलेंगे, साथ बढ़ते हुए चलेंगे। आपको पढ़ाई के साथ छोटा सा कार्य और करना है कि जो अच्छी शिक्षा है यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर आपको मिल रही है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है, और पहुंचाने में आपके कोई पैसे तो लगेंगे नहीं कि पार्सल में पहुंचाना है, इसलिए आपको दोस्तों एक बोलना है, शेयर करना है, बोल देना सबको, सब्सक्राइब कर लो, पढ़ लिया करो, पढ़ोगे तो बढ़, आगे बढ़ जाओगे, और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।